वंदे Purushottam. आलोचना प्रसंग प्रथम खंड से 9 दिसंबर सन 1941 की श्री श्री THAKUR ji की वार्तालाप। श्री श्री THAKUR ji से प्रश्न पूछा गया कि मनुष्य की प्रधान इच्छाएँ क्या-क्या हैं। श्री श्री THAKUR ji ने कहा, आहार, निद्रा, भय, मैथुन, अहम, ये पाँच चीज़ें प्रधान हैं। इसीलिए इनके पुनः आध्यात्मिक, मानसिक, शारीरिक एवं सात्विक, राजसिक, तामसिक इत्यादि नाना रूप हैं। ये सभी हर व्यक्ति में मौजूद हैं, फिर भी एक-एक व्यक्ति में उनकी एक-एक दिशा प्रोमिनेंट प्रधान रहती है। जैसे आहार की इच्छा सबों में रहती है। किसी को स्पिरिचुअल फूड, आध्यात्मिक आहार की इच्छा प्रबल रहती है। वह स्वतः नाम, ध्यान, भजन और भगवत चिंता में अनुराग संपन्न होता है। सात्विक आहार के प्रति उसकी स्वाभाविक प्रीति रहती है। किसी का मन के खाद्य के प्रति लोभ अधिक रहता है, उसमें ज्ञानाहरण की स्पृहा प्रबल रहती है। संभवतः वह सात्विक या राजसिक आहार पसंद करता है और किसी का स्थूल आहार के प्रति आग्रह अधिक रहता है। वह केवल भोजन पाकर ही बहुत खुश रहता है। ज्ञान या आनंद के राजस के उन्नतर खुराक की आवश्यकता वह उतना महसूस ही नहीं करता। जिसका राजसिक या तामसिक आहार ही बहुत प्रिय है, वह खाद्य समस्या को ही जीवन की सर्वोच्च समस्या समझता है। किसी की ऐसी समस्या अपने पेट के लिए रहती है तो किसी की रहती है गुरुजन और प्रियजन के लिए और किसी की बृहत्तर पारिपार्श्विक के लिए। उसी प्रकार किसी की स्पिरिचुअल, आध्यात्मिक और इंटेलेक्चुअल, मानसिक हैंकरिंग आकांक्षा सिर्फ अपने लिए रहती है और किसी की अपने साथ प्रिय परिजन के लिए रहती है और किसी की बृहत से बृहत्तर परिवेश के लिए रहती है। आहार, निद्रा, भय, मैथुन, अस्मिता इत्यादि हर चीज हर क्षेत्र में व्यक्ति विशेष रूप में इस प्रकार विभिन्न रूप धारण करते हैं एवं उसमें एक गाइडिंग या गोडिंग कॉम्प्लेक्स परिचालक प्रवृत्ति रहती है। उसी प्रकार उसी अनुसार उनके साथ बातें करने से देखोगे कि वह तुम्हें छोड़ना नहीं चाहता। यदि एक बार रस संचार कर सको तो तुम उसे भगाना भी चाहोगे तो वह नहीं जाएगा। कहने का सार यह है कि मनुष्य स्वयं ही कह देता है कि तुम्हें उसे क्या कहना है। कुछ वाच लक्ष्य करने से पता चलेगा।
कालूदा आइज को तरकारी लाते देखते ही श्री श्री ठाकुर ने उल्लसित हो कहा, बहुत अच्छी चीज़ लाए हो, जाओ बड़ी बहू को देकर आओ। इतना कहकर वे तंबाकू का कस लेने लगे। शरददा ने बातें करते हुए पूछा, मनुष्य अपने मन की बात न कहकर जहाँ बुद्धि लगाकर नाना तरह की बातें करते हैं, उनमें हम उनकी अभिलाषा को कैसे जान सकते हैं? श्री श्री THAKUR ji बोले, उनकी बातों से ही सब कुछ समझ में आ सकता है। चाहे मनुष्य जितनी ही बातें क्यों न करे, उसका झोंक जिस दिशा में रहता है, घूम फिर कर वह उसी जगह पर पहुंचना चाहता है। युद्ध की बातें कहते हुए वह कह सकता है कि रूस की महिलाएं किस प्रकार युद्ध में उतर आईं, पुरुषों के कंधे से कंधा मिलाकर देश के लिए उन्होंने प्राण गंवा दिए, पर क्या हमारे देश में ऐसा बनने का कोई रास्ता है? ऐसी तो हमारी समाज व्यवस्था है। बस इस प्रकार इसका व्याख्यान आरंभ हो जाता है। थोड़ी नज़र डालने से ही बात समझ में आ जाती है। एक व्यक्ति की गाइडिंग कॉम्प्लेक्स, परिचालक प्रवृत्ति यदि तुम्हारे मन के अनुसार नहीं हो तो भी उसे हतोत्साह नहीं करना चाहिए। अपनी विचारधारा के सार्थक प्रयोग से वह किस प्रकार जीवन में धन्य हो सकता है, इसी बात को उसे कहना चाहिए। कहने का सार यह है कि चाहे जिसकी जैसी प्रवृत्ति रहे, यदि वह इष्ट स्वार्थ प्रतिष्ठा में नियुक्त होता है तो उसके द्वारा ही वह बहुत बड़ा बन सकता है। उसकी वह प्रवृत्ति ही लोक कल्याणकर हो सकती है। जैसे किसी व्यक्ति की प्रकृति हिंसक जैसी है, यदि उसकी ऐसी प्रवृत्ति को असत, अन्याय और पाप के विरुद्ध में लगाया जाए तो उसमें उसका भी मंगल हो सकता है और दूसरों का भी मंगल हो सकता है। पर प्रवृत्ति के मोड़ को घुमाना तब तक संभव नहीं है जब तक सत व्यक्ति से उसका प्रेम नहीं होता है। इसलिए मनुष्य से इष्ट में युक्त रहने की बात कहता हूँ और इष्ट स्वार्थ प्रतिष्ठापन्न बना देने पर जोर देता हूँ। जिस प्रकार शिवाजी के विषय में जो सुनता हूँ कि उनकी प्रकृति बड़ी दुर्धर्ष थी, यदि उस प्रकृति को वे अपनी स्वार्थ प्रतिष्ठा में लगाते तो मनुष्य के स्वार्थ और सुख स्वाच्छंदता को व्याहत ही कर सकते थे, कुछ भी रचनात्मक कार्य नहीं कर सकते थे। किंतु रामदास के प्रति प्रेम के फलस्वरूप उन्होंने उतनी विरुद्धता के बीच भी मराठा साम्राज्य के जैसा एक राष्ट्र गठन किया। इसीलिए इष्ट स्वार्थ प्रतिष्ठा को सहायक बनाकर काम में लगाने से कुछ भी व्यर्थ नहीं होता। एक कुत्ते को देखकर श्री श्री THAKUR ji ने कहा, ओ कालिदासी, उसका पेट सटक गया है, उसे कुछ खाने दो। कालिदासी माँ ने कुत्ते को एक किनारे में फरही की लाई दी। आलोचना प्रसंग प्रथम खंड के पेज संख्या 233 से 235 तक। जय गुरु।